Hello everyone, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बीसीसीआई क्रिकेट ट्रायल्स को लेकर बहुत बड़ी अपडेट आई और दोस्तों प्लेयर्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, ये भी बड़े अपडेट आए हैं दोस्तों। आरसीए क्रिकेट एसोसिएशन से दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट आई है, यूपीसीए के अपडेट भी है और INCL के अपडेट हैं। तो चलिए दोस्तों एक एक करके सभी अपडेट को हम लोग जान लेते हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे कोई नोटिफिकेशन आएगा क्रिकेट ट्रायल्स के आपके एसोसिएशन तो आपको इस चैनल पर मिल जाएगा। दोस्तों राजस्थान प्लेयर्स को बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। अब जो प्लेयर रणजी के तीन मैच खेलेंगे उन्हें राजस्थान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से दोस्तों तीन मैच जब खेल चुकेंगे रणजी, उनके बाद उन्हें पेंशन मिलना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों रणजी प्लेयर्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। और वहीं आरसीए के सेक्रेटरी महेंद्र शर्मा जी ने यह भी बताया कि स्टेट लेवल के अंडर फोर्टीन जो टूर्नामेंट है वो जनवरी में खेला जाएगा। आप देख सकते हैं साहब दोस्तों, इसके लिए आपकी एज जो है एक सितंबर दो हज़ार सात से एक सितंबर दो हज़ार दस के बीच में होना जरूरी है। आप हिस्सा ले सकेंगे इस टूर्नामेंट में राजस्थान क्रिकेट प्लेयर्स के लिए। आज दोस्तों यूपीसी अंडर फोर्टीन के कैंप का आखिरी दिन है। कानपुर के कमला पार्क में चल रहा है ये कैंप। दोस्तों आज लास्ट डे है मैच का, उसके बाद सिलेक्शन के बाद प्लेयर्स की सिलेक्शन लिस्ट आ जाएगी अंडर फोर्टीन में, जो मेन पंद्रह प्लेयर खेलने वाले हैं यूपीसीए अंडर फोर्टीन के प्लेयर्स। दोस्तों I N C L B R trophy का दोस्तों आयोजन शुरू हो चुका है। INCL ने कल अपने पहले मैच करा दिए हैं दोस्तों। तो धीरे धीरे करके दोस्तों जो फर्स्ट फेस है वो गोवा में होगा और जो सेकंड होगा दोस्तों वो लखनऊ में खेले जाएंगे। तीन स्टेज में है ये, और थर्ड हो सकता है गोवा या फिर हैदराबाद में हो सकता है। तो ये बहुत बड़ी अपडेट आई है दोस्तों। कोलकाता के सभी प्लेयर्स अब कैंप नहीं करेंगे, सब बी are trophy और ट्रॉफी में आ चुके हैं, तो इसलिए हो सकता है कोलकाता में कैंप ना हो। और बाकी जगह कैंप होंगे, नोएडा में होंगे, भोपाल में होंगे, अहमदाबाद में होंगे। बाकी सभी जगह जनवरी में कंप्लीट कर लिए जाएंगे कैंप। दोस्तों डीडीसीए से बहुत बड़ी अपडेट आई है दिल्ली डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन से। दोस्तों सीके नायडू ट्रॉफी के लिए उनका ट्रायल शुरू हो चुका है। अट्ठाईस, उनतीस और तीस दिसंबर को चलने वाला है ये ट्रायल, जिससे प्लेयर का सिलेक्शन किया जाएगा। दोस्तों बीसीसीआई के प्रेसिडेंट सौरभ गांगुली जी जो हैं वो कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं। जी हाँ दोस्तों, वो कोविड पॉजिटिव हो चुके हैं। तो ये बड़ी अपडेट थी दोस्तों आज की क्रिकेट एसोसिएशन से लेकर। आपका क्या राय है जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा और वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर जैसे अपडेट आएंगे आप सभी को बता दूंगा। जय हिंद दोस्तों। और।